वहीं कांग्रेस ने बानसूर से दो बार विधायक रही कैबिनेट मंत्री शकुंतला रावत को एक बार फिर से चुनावी मैदान में उतारा है। News18 Rajasthan से खास बातचीत में उन्होंने दावा किया है कि राजस्थान में इस बार रिवाज बदलेगा और कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी। सुनिए।
बड़ी पार्टियों ने लिस्ट जारी कर दी है, लगभग लगभग अपने कैंडिडेट हर विधानसभा क्षेत्र में उतार दिए। मंत्री शकुंतला रावत के साथ मैं मौजूद हूं, जिनको बानसूर से एक बार फिर टिकट मिला है, दो बार की विधायक है और लास्ट कार्यकाल में सरकार की मंत्री भी रही है, जिन्होंने उद्योग का दर्जा और देवस्थान मंत्री का दर्जा संभाला है। मैम, बानसूर से आपको वापस से टिकट मिला है, पार्टी ने आपके बार एक बार और भरोसा जताया है, क्या मुश्किलें आपको लग रही है इस बार के चुनाव में?
इस बार चुनाव में कोई मुश्किल नहीं लग रही है, क्योंकि राजस्थान सरकार ने और जो माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी की एक एक जो योजना थी, चाहे ओल्ड पेंशन है, आरजीएचएस है, वृद्धावस्था पेंशन एक हजार रुपये करना पर ईयर बढ़ेगी और पालनहार पंद्रह सौ करना है, कोरोना वालों को नौकरी देना है।
मैम, बात करें बानसूर की राजनीति की तो इस बार त्रिकोणीय कोण बनता हुआ नजर आ रहा है। पूर्व मंत्री भी वहां से लड़ रहे हैं, देवी सिंह जी आपके सामने हैं, तो आपको लग रहा है कि मुश्किलें होंगी आपके लिए?
नहीं, ऐसा कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि जनता स्वयं जनता जनार्दन ईश्वर रूप है और वो जनता का निर्णय ही शिरोधार्य होता है।
बात करें विधानसभा चुनावों की तो विपक्ष कह रहा है कि इस बार कांग्रेस का सुपड़ा साफ होगा, बड़े मुद्दे दिखाई दे रहे हैं विधानसभा चुनावों में, महंगाई, महिलाएं अगेंस्ट बता रहे
ऐसा, ऐसा कुछ नहीं। अगर देखें तो भारत सरकार की बीजेपी सरकार जो है वो उसकी जो उम्मीद है, उनके पास कुछ बचा ही नहीं है। वो कोई विकास की बात ही नहीं करते हैं, वो धर्म के नाम पे किसी ना किसी का कोई नाम लेकर के बात करते हैं, तो ऐसा कोई मुद्दा बचा ही नहीं है और बल्कि बीजेपी का सुपड़ा साफ होएगा।
हैं। तरफ से महिला मुख्यमंत्री रही हैं, पर कांग्रेस की तरफ से हमें देखने को नहीं मिले, तो महिलाएं चाह रही हैं प्रदेश की कि इस बार अगर कांग्रेस भी मैदान में आती है तो महिला मुख्यमंत्री क्या चेहरा होगा?
कांग्रेस पार्टी की अगर बात करें तो शीर्ष नेतृत्व, जो हमारे भारत देश का शीर्ष नेतृत्व राष्ट्रपति पद होता है, उस पे कांग्रेस पार्टी ने ही पहले महिला को अपॉइंट किया और शीर्ष नेतृत्व जो भारत देश में था इंदिरा गांधी, कांग्रेस पार्टी की बात करें तो कांग्रेस पार्टी ने ही दिया।
देखिए, देवस्थान मंत्री शकुंतला रावत मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा और दावा भी किया एक तरह से कि इस बार भाजपा का सुपड़ा साफ होगा, कांग्रेस एक बार फिर आएगी और राजस्थान में जो रिवाज है वो इस बार बदलेगा और कांग्रेस भारी बहुमत के साथ इस बार विधानसभा चुनावों में फिर लौटेगी। कैमरामैन अविनाश के साथ महिमा जैन, News18 Rajasthan.